तो देखिए हमारा टोपिक चल रहा था इस्टकाल बनाने के नियम जिसके अंतरगत हमने दो नियमों को पढ़ लिया था है ना फरस्ट नियम को और दूसरे नियम को हम पढ़ चुके थे अब आज हमें तीफरा नियम फमजना है अच्छा ये पूरू में बता चुका हूं इस इस प्रारंब के दो नियम में पता चुका हूं आज चर्चा करेंगे तीसरे नियम की तो देखिए इश्ट काल बनाने का तीसरे नियम अब इसको समझिए तो देखिए यदी बारा बजह दिन से सुर्यास्त के अंदर का जन्म हो यदी बालक का जन्म जन्म समय और सुर्यास्त काल का अंदर कर लिया जाता है और जो शेंश-राशी हमें पराप्त होती है उसे ढायफे बुरा करदेना है तो हमने जो अभिष्ट राशी प्राप्त होगी वह इश्टकाल होगा यह इसका नियम है जो हमने जिफ़े चर्चा हम कर चुके हैं यह दूसरा नियम था जिफ़का पूरा अपनोंने कल डिस्क्रिप्शन किया था यहां ब्लेक बॉर्ड में पुरा बताया था अब आज अपन बात करते हैं तीसरे नियम की तो तीसरे नियम में देखिए कि यदि सुर्यास्त से बारा बजे रात्री के बीतर जन्म होता है तो जन्म समय और सुर्यास्त काल का अंतर कर लेना है तो जन्म समय और सुर्यास्त काल का हमें अंतर कर लेना है दोनों का डिफरेंस निकाल लेना है और जो शेंश राशी हमें प्राप्त होती है उस शेंश राशी को धाई गुणा करना है या धाई से उसे गुणा कर लेना है ठीकिना और गुणा कर लेने के ब उससे क्या करना है दिनमान में जोड़ देना है तो जो हमें अभिष्ट सेंख्या प्राप्त होगी वही इश्टकाल होगा ठीक है ना यहां दूसरा नियम है तो समझ गया ना पहले नियम में क्या हो रहा है कि बारा बजे से शुर्यास्त के अंदर का जन्म है और तीसरे नियम में क्या हो रहा है कि 12 बज़े से सुर्यास्त से रात की 12 बज़े के बीच का जन्म है तो इस कंडिशन में पीसरा नियम लागो होगा अब इसको हम एक एग्जामपल लेके समझने की कोशिश करते हैं हम इसको एक एग्जामपल से समझेंगे तो देखिए हम एक एग्जामपल कंफिडर कर रहे हैं कि हम नगर आरा को ही ले रहे हैं क्योंकि इसका सारा केल्कुलेशन हम पूर में कर चुके हैं अगर कोई नया शहर हम कंफिडर करते हैं तो वापर शुरू से चलना पड़ेगा फिर उसके अपने को अक्षांश निकालने पड़ेगे रहांश निकालने पड़ेगे फिर इनका सुर्योदय निकालना पड़ेगा उसका फिर लोपर टाइम निकालना पड़ेगा तो अब देखिए देखिए कि विक्रम संबत 2000 वाइशाक शुक्ल दितिया चोईस अप्रेल सुमबार के दिल बालक का जन्म होता है और बालक का जो जन्म समय है यह जन्म समय है कि बालक का जो जन्म समय है है दस बचकर 45 मिनिक जेफा की नियम के यह जो नियम पता है कि इस्टेट्मेंट में मालूम पड़ा ही होगा आपको कि अपनोंने क्या बता है इसको सुर्योदय से लेकर रात्री को बारह बजे के बीच में जन्म होता है तो तीसरा नियम लगू होता है तो यहां पर बालत का समय क्या है दस बचकर 45 मिनिक रात्री का समय और यह समय जो लिखा हुआ है यह स्टेंडर्ड टाइम है और आप अच्छी तरफ जानते हो कि स्टेंडर्ड टाइम पूरे भारत की गारे तो यह समय हो गया अब देखिए यह समय हो गया तो जन्म हमारा पहला कारी होगा स्टेंडर्ड टाइम है इसको अपन लोकल समय में करने के लिए हमें यहां पर दो संस्कार करने होंगे एक तो देशांतर संस्कार और दूसरा वेलांतर संस्कार दोनों संस्कारों को करने के बाद यहाँ मानक समय इस अनी समय में परिवर्टिक हो जाएगा तो पहले देशांतर संस्कार करते हैं अपने साथ तो यह हो गया देशांतर 빵 देशंतर को दोतीन दिन जोजी you with है Millette सब्सक्राइड तो इसको में बता जितर आ उता है की यहां पे अपने को क्या करना में देखिए है रेखांश आरा का रेखांश ऑर भारतीय मानक समय का रेखांश दोनों का अंतर कर लेना है तो देखिए आरा का जो तो रेखांश है वो है चोर्याफी अनुश है ना चोर्याफी अनुश और 40 मिनिट और भरतिये मानक समय इफका रेखांश होता है 82-30 तो हमने इनका अंतर किया और इंदोनों का अंतर किया 84-40 और 82-30 इन दोनों का हमने जब अंतर किया तो हमें क्या प्राप्थ हुआ दो दस यहां पर दो क्या है तो दो अंशे और दस कला है यह भी चोर्यांती अंश और 40 कला द्यांती अंश और 30 कला फिके इन दोनों का डिपरेंस किया है तो दो दस हमें प्राप्त हुआ अब अपन अच्छी तरफ पर जानते हैं कि 1-8 अंश बराबर क्या होता है चार मनिट होता है यह कर दिया दूं सक क्या हो गया यहां पर देखिए यहां पर अंश कनवर्ट हो गया किस के अंदर मिनिट के अंदर और यह किस के अंदर हो गया सेकेंड के अंदर तो कितना हो गया हमारा आठ मिनिट और चालिस सेकेंड तो हम इसको क्या करेंगे हम इसको जो इसके अंदर एड कर देंगे और दूसरा जो होगा वह वैलांकर संसकार वैलांकर संसकार निकालने के लिए आरा का जो अक्षांश होता है उसको हम देखते हैं तो आरा का अक्षांश कितना है पच्छी पंश ठीक है पच्छी पंश अक्षांश अक्षांश आरा का है तो आरा के अक्षांश को हम वैलांकर सानी के अंदर जो हमारा माह है माहा कौन अब्षन और के अमल मुद्प दीजिए ऐह आपके पंचांग में दीवगी तो इनको देखकर हमें मान देखना है तो क्या हुआ प्लस टू हुआ तो दोनों को देशांतर और बैलांतर को हम क्या करेंगे बच्चे का जो जन्म समय है यह क्या है इसके अंदर दोनों को हम जोड देंगे तो हमने जोड दिया तो हमें क्या मिला इस्थानिय समय मिलता है इस्थानिय समय हमें मिलता है एन 45 ठीके प्लस या इसको अपन जिरो जिरो भी करते हैं जिरो फेकिंड प्लस जिरो एक जिरो एक पुर्टी प्लस जिरो टू इस करफे हम इनको जोड दोते हैं तो देखिए जोडने के बाद में क्या मिला इक वर्टी एक यह ओगया आप ता किकना हो गया टेन अब 45 में एट को एड करेंगे तो यह हमें क्या प्राप्त होगा देखिए यहां पे इस्थानी समय हो गया जो लोकल टाइम हमने कर्कूरेट लिया वह होगा दस बचकर 55 मिनिट और 40 सेक्ड़ यह इस्थानी समय हो गया ठीक है यह इस्थानी समय हमने प्राप्त कर लिया अब क्या करना है देखिए अब इसको अपने को कन्वर्ट करना है इसको कन्वर्ट करना है किसके अंदर यह 10 बच पर 55 मिनिट और 40 सेकिंड में यह समय है तो इसको अपन क्या करेंगे इसको अपने कपने का सुर्यास्तम इसको करना पड़ेगा यह पमें प्नोटर कर लेते हैं आरा नगर का सुर्यास्त QA मैं कि अरा नगर का सुर्यास्तम फोगा यह सु लिया-स्त practical है शे बचकर पच्चीस मिनिट और दो सेकिंद यह आरा नगर के सुर्यास्त का इस्थानी समय तो हमें क्या करना होगा तो देखिए हमें इसमें पफेस्ट करना होगा ठीके नवा हमने क्या किया इसमें से इसको सब्स्ट्रेक्ट किया तो देखिए हम यह भटाते हैं 10 55 और 40 minus 6 25 और यह हमें को सबस्ट्रेक्ट किया और करने के बाद हमें क्या मिलता है तो देखिए जो रिजल्ट मिलेगा हमें वह मिलेगा फॉर कि और थर्टी है ठीक है यह हमें डिफरेंस मिला तो देखिए 40 में से 2 को माइनस किया तो आपका 38 आया यहां पर 40 में से 2 को सबस्ट्रेक्ट किया तो 38 मिला ठीक है अब यहां पर 55 में से 25 को गटाया आपनोंने तो यहां हमें 30 मिला ठीक है उसके बाद 10 में से 6 को माइनस किया तो यहां हमें 4 मिला ठीक है यह हमने क्या किया डिफरेंस निकाल दिया अब डिफरेंस निकालने के बाद इस जो करना क्या करना है यह क्या होता है यह हमारा समय किसमें है और इसकेंड के अंदर यह समय हमें इसको करना होगा घटी-पल और विपल के अंदर क्योंकि क्यों करना पढ़ेगा क्योंकि एक सेकीद्ट विपल होते हैं है इसी तरफ है मिनिट और इसी तरफ है घंटा तो देखिए इसकी शॉट लेना हो तो ले दीजिए अंगर करता हूं फिर को कि अब देखिए इसको धाइट गुणा करें को देखिए को हर्टी एंड हर्टी है इन्टू फाइबाइटू हमने धाइट से गुणा कर दिया धाइट का मतलब अब देखिए आपने पांच कि आपको क्या मिला यहां पर देखिए आपको मिला वन नाइंटी इक हो गया और वन नाइंटी डिवाइड वाइट वन नैंटी में आपने दो फे डिवाइड किया वन नैंटी को तो यह कितना हो गया आपको आपनों ने थर्टी फाइड को यहां रग दिये और शिष्टी विपल् क्या होता है? एक पल बता है, 60 विपल का एक पल होता है, तो हमने पिच्छान में से 32 को यहां रखे, और 60 क्या किया, इधर शिफ्ट कर दिया है, या एक पल को इधर अपनों ने शिफ्ट किया, अगें यह दूफरा मल्टिप्रिकेशन करते हैं, देखिए, तो 30 को 5 से मल्टिप्लाई किया, कितना हो गया, 150 और 150 डिवाइब बाई 2, कितना हो गया, 75 पिचोतर, है ना, पिचोतर और पिचोतर क्या है यह, पिचोतर पल है, है ना, और एक पर उदर से आया, तो कितना हो गया, 76 पल हो गया, कितने हो गया, चोतर पल हो गया, तो चोतर पल को क्या किया, आपनों ने, वह तो हमने फोलह को इदर रखा और एक गटी को इदर शिप्ट कर दिया तो यह क्या हो गया एक गटी हमने इदर शिप्ट की थी वो तो यह क्या हो गया जोड़ लूटीि व्या इसैं एटी सोला बतल और विधनृट कर जों क्या करना है दिनमां मैं जोडिन तो हम तो पिछली हवी कि दो गलाफों में देखे के आप दिनमान के लिट है तो दिनमान जोड़ेगे देखिए धिनमान किया निकाल के लिट जयाता हमने, वे दिनमान दिनमान 32 गटी 5 पल और 10 विपल यह हमारा दिनमान था जो हमें केलकुलेट किया था अब क्या करना है इस को जोड़ देना इसको क्या कर देना एड़ कर देने तो हम इंको एड़ कर देए हैं शारी कि यह वाला डर्म 11 16 इनको हमने एड़ किया ठीक है इंको एड़ करेंगे तो क्या हो जाएगा देखिए इक्वल्ट अब यहां पे 35 प्लस 10 25 25 होगा है ना 16 प्लस 5 इसको पढ़ेंगे कैसे तो 43 गटी तर्यानिस गटी 21 पल और 45 विपल यहां क्या होगा हमारा अभिष्ट गटियादी इस्टकाल हो जो हमने तीसरे नियम को फोलो करके निकाला यहां इस्टकाल निकाल लिया हमने इसको बोलेंगे घटियादी इस्टकाल जो कि यह घटी पल विपल के अंदर है इसको क्या पहता है घटियादी इस्टकाल तो तो तीफरे नियम के इस्टकाल को फाइंड आउट किया है अब अपन बात करते हैं चोथे नियम क्या जाता है और चोथा नियम क्या है तो फर्व प्रथम आप चोथे नियम को समझने की कोशिश कीजिए कि चोथा नियम क्या करता है तो देखिए पीफरे नियम के बारे में हमने बात की थी तो पीफरे नियम ने होता है अब चोथे नियम में देखिए यदी रात के बारह बजे के पश्चार और सुर्योदय के पहले बालक का जन्म होता है तो देखिए सुर्योदय काल और जन्म समय का अंतर कर लेना जाए तो सुर्योदय काल और जन्म समय का अंतर कर लेना चाहिए और जो शेश राशी हमें प्राप्त होती है उफको धाई गुना कर लीजिए और साट गटी में से उसको गटा दीजिए तो हमारा इश्टकाल प्राप्त हो जाएगा तो एग्जाम्पल के जरिए हम इफको इफको खमजने की कोशिश करते हैं देखिए तो देखिए बालक का जर्म होता है विक्रम संवत दो हजारे वेशाख शुक्ल गृतिया सुमबार चोई सप्रेल क्या हो गया वार हो गया पिथी क्या हो गई वेशाख शुक्ल गृतिया अंग्रेजी तारिप हो गई चोई सप्रेल और विक्रम संवत दो हजार एफ हो गया अब बालक का जो संव बालक का जन्म होता है वो होता है जन्म समय देखिए जन्म समय जन्म समय है जन्म समय है चार बच कर पंदरा मिनिट रात्तिरी में बालक का जन्म समय क्या है चार बच कर पंदरा मिनिट रात्तिरी में रात्तिरी में चार बच कर पंदरा मिनिट पर बालक का जन्म होता है तो यह समय रात्री यह समय क्या है यह समय स्टेंडर्ड्समय है तो सर्व प्रधम हमें इस समय को आरा के लोकल समय में खन्वर्ट करना होगा पहली क्रिया क्या होगी कि एक मानक समय को हमें इस्थानिय समय में रुपांद्रित करना होगा और उसके लिए क्या करना होगा देशांतर संस्कार और वेलांतर संस्कार हमें करना होगा ठीक है फूर्वल की तरह ही कोई परिवर्तन नहीं है, देशान तर संस्कार और वेलान तर संस्कार कर लेंगे और दोनों को मानक समय के अंदर जोड़ देंगे, तो क्या आ जाएगा हमारा इस्ठानी समय को ठीक है तो अब यहां जोड़ा भी क्यों जाता है, उसका भी आपको कि देखिए हैं फ़ congress होता है कि एन डिना विर्षि पटाय के वियासी इस है ना एंगां जो रेखान के वह चो यह लुष चर्ण別 कर भार्थिये मानद भ?. duż. अजले बम होता है तो करेंगे चार से क्यों multiply करेंगे क्योंकि एक बराबर चार मिनिट होता है तो चार से इसको कर दिया चार से करेंगे तो अंश किसके अंदर हो जाएंगे मिनिट के अंदर और कलायं करूट हो जाएगी सेकंड के अंदर एब और चालीज क्या है से किन इंडर और ये वोगütünर आपका देशांतर संसकार करने के के बाद आपको क्या प्राप्ट हुआ आठ मिनिट और 40 सेकिंड प्राप्ट हुआ अब वेलांतर संस्कार गल लेते हैं तो वेलांतर संस्कार में क्या करना है आरा का जो अप्षांश है ना वो है 25 अप्षांश उसको आप अप्रेल महा के कोलम में देख लिजिए वेलांतर टेबल के अंदर जो पंचांग में बनी हुई होती है अप्रेल महा के कोलम में देख लिजिए को आपको क्या मिलेगा हमापे प्लस तू लिखा हुआ मिलेगा कितना मिल इस्थानिया समाई इकल टू 4, 15 प्लस या इसको रोटेशन के अंदर लिखते हापन 4, 15 प्लस जीरो इनको अपनाने एड्ट किया तो कितना हो गया 8 और 2 दस तो 4 25 और 0 इतना हो गया 40 से किट है ना तो बालक का जो इस्थानिय समय हो गया वो हो गया 4 बचकर 25 मिनिट और 40 से कि बालक के जन्म का इस्थानी समय हम ने क्या प्राप्ट किया 4 बचकर 25 मिनिट और 40 से कि इस्थानी समय हो गया बालक के जन्म का ठीक है अब क्या करना है कि आरा का सूर्योदय पूरानी क्लास देख लीजी है उसके लिए तो हम यहां आρα का सुर्योदय लिख लेते हैं तो आरा का सुर्योदय आरा का सुर्योदय है तो आरा का जो सुर्योदय है वह है पांच चोतिफ अठ्था हुआ है पांच चोतिफ अठ्था हुआ है पांच बच चोतिफ मिनिट और अठ्थावन सेकंड इस दिन यह आरा में सुर्योदय का समय है अब क्या करना है तो इनको हम गटा लेते हैं, इनका डिफरेंस निकाल लेते हैं, तो देखिए इनका डिफरेंस कैसे निकालेंगे अपन, तो देखिए, 5, 34, इनका क्या करना है डिफरेंस निकाल लेना और इनका जो डिफरेंस है वो है एक नो और अठावन में से चालीव को बटाया तो हमें मिले अठारा ठीक है अब यहां चोंतीस में से कि वो कटाया तो कितना हो मिला 9 और 5 ऐसे और को कटाया तो कितना आए एक को है कि यह क्या हूँ दिफरेंस निकाल लिया और बालत के जन्म समय के एक गंटा नो मिनिट और अठारा सेकिड बालत के जन्म और सुल्यों दे के मति अंतर कितना रहा तो यieli हो गेखो कि अदर के अंदर और ये और को और कनुमित कर देंके हम किस्के अंदर घंटी करते हैं इसको अदर कि नो और अठा इंट उस पांच बताज यह गोना कर गया हो llev में hundred आप यहां पर गुणा करने के बाद इसका क्या रिजल्ट आता है देखिए इसको समझ दीजिए देखो अठार आपको पांच पर गुणा किया तो कितना आया नब्दे देखिए कि 45 में से 15 को यहां रखा आपने और 30 क्या है विपल है 30 विपल का मतलब होता है आधा पल क्योंकि एक पल के अंदर 60 विपल होते हैं तो 30 विपल का मतलब कितना हो गया आधा पल हो गया तो आधे पल को हमने एगदर शिफ्टे कि कि हमने किया 15-25 में से 15 आपको तो यह रख दिया और आधे पल को इगर शिप्ट कर लिया यह क्यों कर रहे हैं क्योंकि यह वेडियों ना पाइंटों में नी चलती है करने के लिए हमारे क्या मल्टिक्लिकेशन में आ रहा है तो इसको पाइंट में लिख देंगे पाइंटों में नी चलता है तो क्या हो गया अधे पल को अब में इधर शिप्ट कर अब यहां अगे नाइन पर गुना किया तो क्या हो गया यहां पर नाइन को फाइव से मल्टिक्लाइक किया तो 45 अब फे दिवाइड किया 45 को आग 2 अब डिवाइड करो गया कितना आ जाएगा 25 कितना आएगा 25 को दो फे दिवाइड करेंगे तो 25 तो वह है और आधा पल इधर फे शिप्ट हो गया तो कितने हो गए मटेशन करना वाग दिया कि इस दिवाइद रहेगा और वाग दिया तो कितना आएगा धाइ ना कितना गडुन है और अधि गटी को इस शिफ्ट कर दिया अ आधि गटी का मतलब कितना होता है तीस पल atr मतलब कितना होता तीस पल एक घटी में 60 पल होते हैं तो तेज तो ओल्मेटी यह थे और इसमें पीव जोड़ गया तो कितने हो गया तरफ पल और पंद्रा विपन हो गया अब यहां पर इसको क्या करना है साथ में से घटा देना है तो साथ में से घटा देना है तो फार्ट में से इसको अपन घटा देते हैं तो देखिए यह घटा है कैफे जाएगा उसको देख जी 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 ना और यह क्या है दो घटी तरपन पल और पंद्रा विपन इसको साथ घटी में से घटा है तो साथ घटी जिरो पल और जिरो विपल ठीक है माइनस दो घर्टी तरपन पल और पंदरा विपल इसको घठाया है अब इसको फामज दीजिए जिरो में से पंदरा गटाये नहीं जा सकते हैं इसको अपन पंदरा गटाये जा सकते हैं इसको अपन कंशिटर कर लेते हैं इतना कंशिटर कर लेते हैं तो सिक्स्टी में से पंदरा गए तो कितने ओपर पैटालिस तीक है यहां पर जो हमने बोरो किया था यहां पर आप यहां बचा है आपका कितना बचा है अब 59 में से आप नरपन को मानस करेंगे तो 59 में से जो इतना बचे घड़ स करेंगे इतना कुछ अचे η अब यहां पर देखिए यहां पे क्या किया है यहां तो जिरो जिरो था तो यहां पे अपनों ने बोरो किया था जो दोनों इस ट्रेप में चला यहां पे अपनों ने क्या किया था बोरो किया था इसको बोरो किया था हमने तो देखिए यहां पे अपनों ने ये कितना है फाट गटी, ये ना, फाट गटी में कितने पल होते हैं, एक गटी, एक गटी के अंदर साट पल होते हैं, एक गटी के अंदर कितने पल होते हैं, साट पल होते हैं, ये ना, तो फाट पल को हमने यह गोरो किया था, कितने से एक पल इधर ने दिया था, तो ये कित को बोरो कर लिया था कितना बचा तो बुनफार्ट गटी में से 57 गटी इसको अपन करेंगे क्या करेंगे इसको यहां पे देखिए तो खटी को क्या करेंगे करेंगे तो कितनी बची सेवन गटी चेपल और कितना आ रहा है तो यह आपका इश्टकाल हो गया गटी इश्टकाल हो अब इसके बाद बात करते हैं तो क्लास करते हैं आज आकर स्रुआर स्सक difा और किते हैं उपकाल दे के अज़ाई भाहा है झाल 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 आज अफोड़ आयो झाल झाल हो बाजी कर लॉफ भाई दिख़ेगे है लाएंगे तो आस्तों नहीं है झाल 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 झाल